हाय दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं आंवले की खट्टी मीठी लौंजी। यह विटामिन सी और आयरन से भरपूर होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैं आधा किलो आंवला ली हूँ। यह आंवला ख़राब नहीं है, ये ऐसे ही है। तो इसे मैं धुलकर साफ़ कर ली हूँ और इसमें से मैं आधे आंवले का ही लौंजी बनाऊँगी। तो ये मैं एक भगोने में पानी रख दी हूँ और ऊपर से जालीदार छन्नी इसके ऊपर हम रख देंगे आंवले को और इसे कवर कर देंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट में ही आंवला अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है। तो ये देखिए इसका एक एक जो पीस होता है वो अलग हो गया है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं, इसे थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। तो ये देखिए अब हम इसे हाथों की सहायता से इसके एक एक पीस को अलग कर देंगे और इसकी गुठली को निकाल कर फेंक देंगे। तो इसी तरह से मैं सारे आंवले को निकाल ली हूँ। तो मैं कढ़ाई में दो चम्मच तेल ली हूँ छोटे चम्मच से और आधा चम्मच जीरा और थोड़ा सा कलौंजी, थोड़ा सा हींग ली हूँ और इसे मैं अच्छे से भून लूँगी दो से तीन सेकंड के लिए। और अब हम इसमें डालेंगे आंवले को, तो इसे मैं डालकर भून लूँगी। अब मैं इसे एक से डेढ़ मिनट भून लूँगी। और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो ये मैं आधा चम्मच सादा नमक, आधा चम्मच काला नमक ली हूँ। नमक थोड़ा ज़्यादा पड़ता है, ये खट्टा होता है। और इसमें एक चम्मच देगी मिर्च डाल रही हूँ, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर है और थोड़ा सा इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए ही भूनेंगे इसे। स्लो आंच पे ही भूनना है, नहीं तो मसाले जल जाएँगे। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं गुड़। तो जितना आंवला लिए हैं उतना ही गुड़ या चीनी लीजिए और इसे हम चलाते हुए भूनेंगे तीन से चार मिनट के लिए और इसे मैश करते रहेंगे आंवले को। तो हमें लगभग चार से पाँच मिनट हो गया है पकाते हुए और ये अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे हम सर्व करेंगे। तो ये ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाता है। तो ये देखिए आंवले की खट्टी मीठी लौंजी बनके तैयार है और ये बहुत ही टेस्टी होता है। जो लोग आंवला नहीं खाते हैं वो भी खाएँगे अगर इस तरह से बनाएँगे। हमें आंवले का सेवन ज़रूर करना चाहिए। और कैसी लगी रेसिपी कमेंट में बताएँ। पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।